बड़ी खबर आरे उसका रुक करते हैं बिहार के गया में लज़ेपी नेता की गोली मार कर हत्या कर दी गई लज़ेपी के लेबर सिल्क पते सद्धक्ष मुहम्मद अनवर अली खान पर अग्या थमलावरों ने फारिंग कर दी और ये वारदात उस वक्त हुई जब वो एक सैलून में मौजूद थे अभी तक ये खुलासा नहीं हुआ है कि हत्या के पीछे की वज़े क्या है और किन लोगों ने इसे अंजाम दिया पुलिस सीसी टीवी खंगाल कर सुराग जुटाने की कोशिश कर रहे देखें मौके पर किस तरीके से बड़ी संख्या में लोग मौजूद है और अब पुलिस इस पूरे मामले में जाच करने की कोशिश कर रही है कि आखिर किन लोगों ने इस वारदात को अंजाम दिया और कौन लोग थे तो बिहार के गया में लजेपी नेता की हत्या हुई उसके बाद हरकम मच गया है आपको बता दें कि जो लजेपी नेता हैं मौमद अनवर अली वो लेबर सेल के प्रदेश सद्धक्ष थे और हमलावरों ने उन पर फारिंग कर दी वारदात उस वक्त हुई जब वो एक सैलून में मौजूर थे वही पर उनकी हत्या हुई अभी तक हत्या की वजह है और हत्या करने वारी लोगों का पता नहीं चल पाया है इलाके के सभी CCTV फूटेज को पुलिस खांगाल रही है पुलिस क्या कर इस पुरे वरदात को लेकर सुनाते हैं उनकी गोली मार के हत्या कर दी गई है और अभी जैसे हत्या की सुचना मिली तो तुरंत वहाँ पे थाना प्रभारी एवम DSP साहब जो है रखा गया भीजा गया और जो भी संलित अपरादी हैं उनको शीगरी किरफ करते हैं और चले बहुत मोहाली का रूख करते हैं जहां पर एक केमिकल फैक्ट्री में भीशण आग लग गई है मोहाली में केमिकल फैक्ट्री आप देखे किस तरीके से आग के जब में आ गई है और आग इतनी भेंकर है कि दूर दूर तक धुएं का गुबार देखा जा रहा है ये तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं ये मोहाली के तस्वीरे जहाँ पर एक कैमिकल फैक्टरी में आग लग गई है और बेहद भीशड आग है इन तस्वीरों को देखकर भी आप अंदाजा लगा सकते हैं कि जो आग की इंटेंस्टिय कितनी जादा है दूर तक ये धुए का गुबार देखा दा सकता है मौके पर जो प्रशासन है पुलिस है वो मौजूद है और अब कोशिशे की जा रही है कि इस आग पर काबू पाया जा सके तो कैमिकल फैक्टरी है जो अलंसील पदार्थ वहाँ पर पहले से मौजूद होते हैं ऐसे में ये जो आग है ये प्रम पर केमिकल फैक्टरी है जो तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं गया पत्रकारता कोई एमोशन नहीं है ना अपना कोई ग्यान देना है और ना कोई विचार ना है पत्रकारता का मतलब है सही जानकारी इकठा करना और तथ्य बताना पत्रकारता अज जितने महत्वपूर्ण दौर में है शायद पहले नहीं थी। इस दौर से निकलने के लिए सिर्फ सच दिखाने की जिरूब है। वो सच जो आपके हित को आगे रखे। इसलिए अब रात नौ बजे प्राइम टाइम नहीं होगा। ये आपका टाइम जगविंदर पठियाल के साथ देखिये पब्लिक इंट्रेस्ट सुमवार से शुक्रवार रात नौ बजे सिर्फ एबीपी नियूज पा। एबीपी नियूज आपको रखे आगे। एबीपी नियूज आपको रखे आगे। एबीपी नियूज आपको रखे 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 आपको